हेलो गाइज आपका स्वागत फिर से मेरे चैनल साइंस अनिमेशन वर्ड में तो आज हम देखेंगे क्रॉस मेटिपिलेशन मेठ़ड एंड ग्राफिकल मेठ़ड जो की चैप्टर नंबर 3 क्लाश 10 पेर अफ लिनियर उक्रेशन इन्ट वैरेवल्स के बहुत इंपोर्टेंट सब्सक्राइब कर दूंगा तो किरपिया जरू देखेगा और अगर उससे पहले अपने चैनल सब्सक्राइब लाइक का बटन दबा दीजिए तो चलिए वीडियो बेना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं तो हमाँ पास एक क्वेशन है हम इसे सॉल्ट करेंगे आज क्रोस मे थर से में तो देखे इसका मैं ऐसे लिख सकते हैं 2x plus y minus 5 is equal to zero and 2x plus 2y minus 8 is equal to जीरो ठीक है अब देखिए फिर्स्ट में कौन सा यह लेंगे वान अब इसको हम 23 वारा मै Вас कहते हैं यह बहुत इंपर्टन है तो इसको याद रिखेंगे और मैं अब को एकदम इसी विंगे बताऊँगा कि इसको कैसे करें ये 23 12 मैं आपको लिखे भी बताता हूं 23 12 12 देखिए यहां 2 का मतलब है कि 2nd term के जो कॉफिशेंट है वो लिख दीजे 2nd term के कॉफिशेंट मतलब 1 by 2 3rd term में माइनस 5 by minus 8 1st term में 2 by 2 फिर अगें 2nd term में 1 by 2 ठीक है it means x upon is equal to y upon is equal to 1 upon अब देखिए क्या यहां क्या करेंगे क्या क्या करेंगे इधर से क्रॉस मेल्टिपिलेशन करेंगे लेकिन माइनस करके यानि माइनस का 2 into minus 5 minus 2 into minus 8 minus 2 into 1 तो हमारा क्या निकला x upon minus 8 plus 10 is equal to x upon 2 is equal to y upon minus 10 and minus 16 is equal to 6 now 4 and minus 2 is equal to 1 by 2 अब हम क्या करेंगे जो हमारे एक्स टम आय और वाय तम आय उसको हम compare करतेंगे constant हम से constant हम से compare कैसे करेंगे x by 2 is equal to 1 by 2 तो क्या जागा x is equal to 1 by 2 into 2 x की value हम आगई हमारी 1 now अब क्या होगा y upon 6 is equal to 1 by 2 हम रखेंगे तो होजाएगा y is equal to 1 by 2 multiply by 6 2 3 is a 6 and y की value आगई हमारी 3 this is cross multiplication method I hope आपको अच्छे समझ आ गया होगा तो आप जल से not done कर लिए फिर हम बढ़ते हैं अपने graphical method की तरफ तो गाइज अब हम बढ़ते हैं अगले method की तरफ जो की है graphical method तो देखिए हमें graphical method में क्या होता है यह equation जो हमें given होती है इसको हमें graph पर plot करना होता है तो आपको मैं बता जूँ कि जब भी आप यह करे तो scale का इस यूज ज़र्व किये ज़गा तो देखिए हमें कैसे करना होता है कि देखिए तो x upon y में हमें x की आपको देखिए हम अपने तरफ से करते हैं लेट कि वाई-इस-उ्कल तो 0 इन एक्वेशन फ़च्ट यह क्यों सेकंड जैसे हमने वाई-जी रखा तो यह तो 6 क्मिन Z एक्वेट थो थ्री यानि हमने y 0 रखा तो x कितना आया थ्री आया यह फास्ट एक्वेशन का है है सेकेंड हमें दो वैल्यू निकालनी होती है इस बार y को हम कुछ होर रख सकते हैं y को इस बार हम रखते हैं 2 2x plus 2 let be y is equal to 2 in equation first theory 2x plus 2 is equal to 6 तो यह कितना हो गया 2x is equal to 6-2 x is equal to 4 by 2 is equal to 2 यानि अगर हम y को 2 रखते हैं तो x भी हमारा 2 है यह होगा हमारा solution first equation का हम देखे second equation को भी बिल्कुल स्थिता करेंगे let be y is equal to 0 in equation second तो जैसी equation second में y 0 हुआ तो यह हो गया 2x plus 0 is equal to 2 it means कि x is equal to 2 by 2 x हमारा बनाया यानि कि second equation का अगर हम देखें x upon y तो जैसी हमने y को 0 लिया x हमारा 1 आ गया उसके बाद जैसी हम दूसरी equation में करते हैं जैसे let be y is equal to 2 in equation second तो वैसे हमारा सेम होगा 2x plus 2 is equal to 2 it means x is equal to 0 by 2 x is equal to 0 अगर हमने y2 रखा तो हमारा x 0 आया तो आप यहां टाक note down कीजिए उसके बाद हम इसको plot करेंगे इन points को graph के ऊपर करेंगे मतलब graph पर यह हमारी है x axis यह हमारी है y axis 1 2 3 तो देखिए हमें पहला point गी बने की y 0 है x 3 है इत मेंस यह हो गया 3 0 second point y 2 x b 2 it means this point it is 2 2 now by joining this line we get this equation the equation number first which was 2 x plus y is equal to 6 now second equation x is 1 y is 0 and x is 1 it means 1 and 0 y is 2 x is 0 it means 0 2 now by joining this line this 1 and 0 by joining this line this is the equation second number second which was 2 x minus y is equal to 2 2 because y kya tha hamaara 0 tha x hamaara 1 0 1 y kya hai 2 hai x say 0 y 2 or x 0 it means yewa li line ye by joining this line we see that there both lines are parallel to each other so this is the graph half of these two equations so this is the graphical method i hope आपको अच्छे समझा गया होगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमाई चैनल सब्सक्राइब और लाइक जरू कीजेगा थेंके बिलते अगली लेक्षर में तब तक बने गईे और सस्थ रहे है कि